नमस्कार मैं राजीब कुमार टीजीटी हिंदी प्रायोगिक विद्याले ख्यत्रिये सुख्षा संस्थान N-C-E-R-T मैं सूर से आप तमाम विद्यार्थियों और दर्शकों का हारदिक स्वागत करता हूँ प्यारे विद्यार्थियों आज मैं कक्षा आठवी की हिंदी पाठ पुस्तक दुर्वा भाग तीन में संकलित एक कवीता को लेकर उपस्थित हुमा हूँ पाठ आरंब करने से पुर्व आपको कुछ प्रशनों के उत्तर देने हैं तो पहला प्रशन है जेने के लिए नियूनतम आवश्यक चीजें क्या-क्या हैं विकल्प है अ सिर्फ हवा ब केबल खाना स सिर्फ मकान और दा रोटी कपड़ा एवं मकान बिल्कुल सही उत्तर है रोटी कपड़ा एवं मकान दूसरा प्रशन है मनुश्य ज्यादातर मकान कहां बनाते हैं विकल्प है अ जमीन पर बा आसमान पर सा पहाडों पर अथवा दा पेडों पर बिल्कुल सही उत्तर है जमीन पर तो प्यारे विद्यार्थियों आज हम जिस पाठ का काव्य पाठ करने जा रहे हैं उसका शिर्शक है फर्श पर जिसकी रचैता है निर्मला गर्ग कवित्री परिचे कवित्री निर्मला गर्ग का जन्म 31 मई 1955 को दर्भंगा बिहार में हुआ लेखन के अतिरिक्त जन नाट्यमंच से जुड़ी हुई है अब तक इनकी कूल चार कविता संग्रह प्रकाशित हो चुकी है जिनके नाम है या हरागलिचा, कबाडी का तराजू, सफर के लिए रसद, दिसंबर का महिना मुझे आखरी नहीं लगता दूसरी कविता संग्रह कबाडी का तराजू के लिए इने हिंदी अकादमी दिल्ली का कीरती सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है कविता में आए अपरिचित शब्दों के अर्थ और वाके प्रियोग से परिचित हो सकेंगे कविता के मूल भाव को समझ कर उसे अपनी भाशा या बोली में प्रस्तुत करने में सक्षम हो सकेंगे फर्ष वो घरेलो कारी करने वाली महला की महत्ता के बारे में जान सकेंगे तथा कडिया के सामानी परिचे से परिचित हो सकेंगे तो आईए अब कभिता का आधर्श वाचन शुरू करते हैं चिडिया आती है डाल जाती तिन के फर्ष पर हवा आती है, बिखेर जाती धूल फर्ष पर, सूरज आता है, सजा जाता चिंदियां फर्ष पर, मुन्ना आता है, उलट देता कटोडी फर्ष पर, मम्मी आती है, बिंती दाल चावल फर्ष पर, पापा आते है, उतार देते जूते फर्ष पर, महरी आती है समेट लेती सब कुछ अपने बिवाई पड़े हाथों में और इस तरह लिखती है हर रोज एक कवीता फर्ष पर निर्मला गर्ग आधर्श वाचन के दोरान आपने कुछ ऐशे शब्दों पर गौर किया होगा जिसके अर्थ से शायद आप परिचित नहीं है तो आईए उन अपरिचित शब्दों के अर्थ और वाक्य प्रियोग को जानते है शब्दार्थ वा वाक्य प्रियोग पहला शब्द है तिन के जिसका अर्थ है सोखी घास के टुकडे जिसे अंग्रेजी में स्ट्रोज कहते हैं वाक्य प्रियोग देखे चिडिया तिनकों से घूसला बनाती है दूसरा शब्द है विखेरना जिसका अर्थ है फैलाना जिसे अंग्रेजी में स्प्रेड कहते हैं वाक्य प्रियोग देखे छोटू ने खिलवनों को फर्ष पर बिखेर दिया तीसरा शब्द है बीनना जिसका अर्थ है चुनना जिसे अंग्रेजी में पिक कहते हैं वाक्य प्रयोग देखते हैं चावल से कंकड अलग करने के लिए उसे ठीक से बीनना चाहिए चौथा शब्द है चिंदिया जिसका अर्थ है धूप के छोटे छोटे चकते जिसे अंग्रेजी में लिटिल स्पेक्स ओप संसाइन कहते हैं वाक्य प्रयोग देखें अधिक रोशनी के कारण फर्ष पर चिंदिया बन जाती हैं पाच्वा शब्द है महरी जिसका अर्थ है घरेलो काम करने वाली महिला जिसे अंग्रेजी में मेड कहते हैं वाक्य प्रयोग देखें महरी हमारे घरों को साफ सुथरा रखती हैं चठा और अंतिम शब्द है बिवाई जिसका अर्थ है हाथ पैड के चमडे का फटना वाक्य प्रयोग देखें बिवाई के कारण जूते पहनने में तकलीफ होती है प्यारे विद्यार्थियों आईए अब कवीता के भावार्थ को समझते हैं फर्ष हमारी रोजमर्रा की जिन्दगी का अटूट हिस्सा होती है निर्मला गर्ग जी उसी का जिक्र करते हुए लिखती है चिडिया आती है डाल जाती है तिन के फर्ष पर चिडिया आती है डाल जाती तिन के फर्ष पर हवा आती है विखेर जाती धूल फर्ष पर सूरज आता है सजा जाता चिंदिया फर्ष पर मुन्ना आता है उलट देता कटोरी फर्ष पर भावार्थ अकसर चिडिया अपनी चोच में तिन के दबा कर लाती है और उसे फर्ष पर डाल कर चली जाती है इस तरह से चिडिया भी हमारे घर के फर्ष पर अपना अधिकार जताती है हवा जब भी आती है तो अपने साथ धूल कन लेकर आती है जो फर्ष पर बिखर कर जम जाती है सुरज अपनी किर्णों से रंगीन कागसी चिंदियां फर्ष पर सजा देता है छोटे बच्चों के लिए घर का फर्ष ही खेल का मैदान होता है वे सिर्फ कटोरियां ही नहीं उलड़ते बलकि अपने सारे खिलोनों को भी फर्ष पर बिखेर देते है फर्ष पर मम्मी पापा के काड़ी कलाप का जिक्र करते हुए निर्मला जी लिखती है मम्मी आती है बिन्ती है दाल चावल फर्ष पर पापा आते है उतार देते जूते फर्ष पर भावार्थ घर में महनाई ज्यादातर काम फर्ष पर बैटकर करती है माताई फर्ष पर दाल चावल बिलती है, सबजियां काटती है तो पिताजी फर्ष को आराम गाह बना लेते है जब वे काम से वापस लोटते हैं तो वे अपना जूता उतार कर वहीं आराम करने बैठ जाते हैं घर में काम करने वाली सहाईका के काम की सरहना करते हुए निर्मला जी लिखती है महरी आती है समेट लेती है सब कुछ अपने विवाई पड़े हाथों में और इस तरह लिखती है हर रोज एक कवीता फ़र्ष पर भावार्थ महरी हमारे घर में बिखरी पड़ी तमाम चीजों को समेट कर उचित स्थान पर रख देती है उनकी भागीदारी घरे लोग कार्यों तक ही समित नहीं रह जाती बलकि वह हमारे सुख दुख की साथी भी होती है काम करते करते उसके हाथों में चाले पड़ जाते हैं फिर भी उन हाथों से वह फर्ष पर फैली हुई सारी गंदगी साफ कर देती है इस तरह से हर रोज वह फर्ष पर एक नई कवीता लिख जाती है फर्ष फिर से निर्मल हो जाती है कवीता की प्रासांगिक्ता की बात करें तो यह कवीता फर्ष की उप्योगिता के साथ साथ घरेलू काम काज करने वाली महलाओं के महत्व का बखान करती है कवीता की प्रासंगिक्ता यह कवीता फर्ष की उप्योगिता के साथ साथ घरेलू कामकाज करने वाली महिलाओं के महत्व का बखान करती है कवीता आज के समय में बढ़ रहे एहंकार भाव के विरुद मानवता और कृतग्यता का संदेश देती है विया करन की बात करें तो कवीता में क्रिया शब्दों का सुन्दर प्रियोग हुआ है जैसे बिन्ती है उतार देते हैं समेट लेती है लिखती है आदी क्रिया शब्द है अर्थात जिन शब्दों से किसी काड़ी का करना या होना सिद्ध हो उन्हें क्रिया कहते है क्रिया के दो भेद हैं सकर्मक और अकर्मक सकर्मक क्रिया वा होती है जिसमें करता द्वारा किया गया काडिय किसी अन्य चीज को प्रभावित करता है अर्थात जब किसी वाक्य में करता क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हो तो उसे सकर्मक क्रिया कहते है जैसे मम्मी दाल चावल बीनती है इस वाक्य में मम्मी करता है दाल चावल कर्म है तथा बीनती है क्रिया है अकर्म क्रिया वह होती है जिसमें करता द्वारा किया गया कार्य किसी अन्य चीज को प्रभावित नहीं करता है अर्थात जब किसी वाक्य में करता हो और क्रिया भी हो लेकिन कर्म ना हो तो वहां पर अकर्म्य क्रिया होती है जैसे मुन्ना जाता है चडिया उरती है इस वाक्य में मुन्ना और चडिया करता का काम कर रहा है तथा जाता और उरती करिया है लेकिन इसका प्रभाव और किसी चीज पर नहीं पड़ रहा है इसलिए यहां पर अकर्मकरिया है हम उम्मीद करते हैं कि आप कवीता के भाव को अच्छी तरह से समझ गए होंगे हमने आपके लिए कुछ प्रश्न तयार किये हैं जिसका उत्तर ढूंड कर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए तो पहला प्रश्न है आपके घर में काम कौन करते हैं उनकी विशिष्टाओं का उल्ले कीजिए दूसरा प्रश्न है मुन्ना की जगह आप होते तो क्या करते तीसरा प्रश्ण है आपके विद्याले की साफ सफाई कौन करते हैं उनसे बातचीत कीजिए तथा उनके अनुभब को अपनी नोटबुक में लिखिए चौथा और अंतिम प्रश्ण है इस कवीता को गीत के रूप में कक्षा में प्रस्तूत कीजिए आज के काड़ करम में बस इतना ही फिर मिलेंगे नए पाट के साथ तब तक के लिए विदा धन्यवाद झाल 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 झाल